हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताएंगे, जहां सबसे पहले बताएंगे सीमा पर बढ़ती घुसपैठ के बीच मोदी सरकार ने लिया सबसे बड़ा एक्शन, सबसे बड़ा फैसला। bsf के डीजी और एसडीजी को हटा दिया गया है। दोस्तों बताएंगे इन दोनों फैसलों के पीछे सबसे बड़ी वजह क्या है। तो वहीं चीनी जासूसी जहाज जियांग यांग होंग तीन ने की भारतीय इलाके की रेकी। दोस्तों जानकारी मिलते ही भारतीय सुरक्षा महकमे में मच गया हड़कंप। बताएंगे आखिर इतनी जरूरत कैसे कर दी चाइनीज इस जहाज ने। तो वहीं भारत के अंदर बाढ़ ला सकता है China. ब्रह्मपुत्र के ग्रेट बेंड पर बना रहा विशाल बांध, बहुत बड़ा खतरा अपने भारत को। विस्तार से ये खबरें बताएंगे दोस्तों। बताएंगे वहीं मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू की राह पर नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली चल पड़े हैं। दोस्तों परंपरा तोड़कर उठाने जा रहे हैं ये बड़ा कदम। बताएंगे वो कौन सा परंपरा है जो केपी शर्मा ओली तोड़ने जा रहे हैं भारत को लेकर। तो वहीं दोस्तों सबसे बड़ा सर्वे आपको बताएंगे, क्या वाकई में सीएम Yogi आदित्यनाथ को हटाने की तैयारी कर रही है भारतीय जनता पार्टी। सर्वे में आए चौंकाने वाले नतीजे जानकर आप भी रह जाएंगे दंग। सारी जानकारियां बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा और लगातार अपने भारत का विकास चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। तो बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां सीमा पार बढ़ती घुसपैठ के बीच भारत सरकार का बड़ा एक्शन, हटा दिए गए bsf के डीजी और एसडीजी। बता दें केंद्र सरकार ने शुक्रवार को सीमा सुरक्षा बल बोले तो bsf के महानिदेशक डीजी नितिन अग्रवाल और उनके डिप्टी विशेषज्ञ डीजी पश्चिम वाई बी खुरानिया को तत्काल प्रभाव से उनके मूल राज्य कैडर में वापस भेज दिया है। एक सरकारी आदेश में यह जानकारी दी गई है। दोस्तों अग्रवाल उन्नीस सौ नवासी बैच के केरल कैडर के अधिकारी हैं, जबकि खुरानिया उन्नीस सौ नब्बे बैच के ओडिशा कैडर के अधिकारी हैं। अग्रवाल ने पिछले साल जून में सीमा सुरक्षा बल के प्रमुख का कार्यभार संभाला था। विशेष डीजी के रूप में खुरानिया pakistan सीमा पर बल का नेतृत्व कर रहे थे। नियुक्ति संबंधित कैबिनेट समिति ने अलग अलग जारी आदेशों में कहा कि उन्हें तत्काल प्रभाव से और समय से पहले वापस भेजा जा रहा है। हालांकि सरकार ने दोनों बड़े अफसरों की होम कैडर में वापसी के बारे में कुछ जानकारी नहीं दी है, कुछ भी अभी तक नहीं कहा है। लेकिन माना यह जा रहा है कि जम्मू सेक्टर में घुसपैठ बढ़ने के कारण नितिन अग्रवाल को bsf प्रभार से मुक्त किया गया है। jammu kashmir में अंतर्राष्ट्रीय सीमा और LOC के कुछ हिस्सों की सुरक्षा bsf करती है। करीब दो लाख पैंसठ हजार कर्मियों वाले सुरक्षा बल bsf पर पश्चिम में pakistan और पूर्व में बांग्लादेश के साथ लगने वाली भारतीय सीमाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। खुरानिया फिलहाल जम्मू के सीमांत क्षेत्र के दो दिवसीय दौरे पर है। उन्होंने जहां उन्होंने क्षेत्र में सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की है। ये बैठक अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सीमा पार से होने वाली घुसपैठ और उसके कथित खतरे के मद्देनजर हो रही है। खुरानिया ने उनके साथ सुरक्षा समीक्षा बैठक में IG BSF Jammu, IG BSF Kashmir और जम्मू सीमांत क्षेत्र के वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए। बहरहाल दोस्तों मोदी सरकार का ये बड़ा फैसला वाकई में दर्शाता है कि अब मोदी जी सबसे पहले घर के ही लोगों से जवाब मांगेंगे, उसके बाद जरूरत पड़ी तो pakistan में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करेंगे। जी हां दोस्तों, तो वहीं आपको अगली बड़ी खबर बता दें, चीनी जासूसी जहाज जियांग यांग होंग शून्य तीन ने की भारतीय इलाके की रेकी। चेन्नई से सिर्फ दो सौ साठ मील दूर है ये लोकेशन, जिसके बाद इस जानकारी ने, इस खुलासे ने बढ़ा दी खतरे की धुकधुकी। बता दे चीन के जासूसी जहाज ने भारत के इलाके की जासूसी की है। दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार चीनी जासूसी जहाज जियांग यांग होंग तीन ने भारत के लिए रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण बंगाल की खाड़ी में हाल ही में एक सर्वेक्षण पूरा किया है। इस जासूसी जहाज ने बीती तेरह जुलाई को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के नीचे से हिंद महासागर में प्रवेश किया था। एक महीने के भीतर इस इलाके में आने वाला यह दूसरा चीनी जहाज था। यह वही समय था जब भारत दो परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किए जाने की तैयारी कर रहा था। स्वतंत्र इंटेलिजेंस एक्सपर्ट डेमियन साइमन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर चीन के जासूसी जहाज के बारे में जानकारी दी है। क्षेत्र में चीनी जासूसी जहाज की गतिविधि ने भारत की चिंताएं बढ़ा दी हैं। दोस्तों इस इलाके में चीनी जासूसी जहाज की मौजूदगी तीन दिनों तक देखी गई। आखिरी बार इसे इकतीस जुलाई को दिखाया गया। यह चीनी जासूसी जहाज कथित तौर पर मालदीव के लिए जा रहा था। इसी दौरान इसने बंगाल की खाड़ी में प्रवेश किया। इस साल इसने तीसरी बार मालदीव के जल क्षेत्र में प्रवेश किया है। इसके पहले इसी साल जनवरी और फिर अप्रैल में मालदीव के विदेश मंत्रालय ने चीनी जहाज को डॉक करने की अनुमति दी थी। जी हाँ दोस्तों, यानी कि एक तरफ दुनिया के सामने शांति का पक्षधर बना बैठा है China और दूसरी तरफ अंदर ही अंदर अपनी औकात से बाज नहीं आ रहा जिनपिंग। तो दोस्तों इस पर आपकी अब जो भी राय हो comment में बताइएगा जरूर। China के इस दोहरी और दोगली नीति पर आपकी क्या राय होगी तो वही बता दें। लेकिन वही आपको बता दें, भारत के अंदर बाढ़ ला सकता है China. ब्रह्मपुत्र के ग्रेट बेंड पर बना रहा है विशाल बांध। जी हाँ दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी पर चीन एक बहुत बड़ा बांध बनाने का काम कर रहा है जो भारत के लिए बड़ा ही खतरा बन सकता है। इस बांध के तैयार होने पर चीन जब चाहे तब भारत के अंदर बाढ़ ला सकेगा और जब चाहे तब सूखा ला देगा। ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट यानी एएसपीआई की रिपोर्ट में इस खतरे के बारे में चेतावनी दी गई है। चीन की योजना ब्रह्मपुत्र नदी को हाइड्रो पावर क्षमता के सबसे बड़े केंद्र ग्रेट बेंड पर बांध बनाने की है। यह जगह चीन की तरफ है जहां नदी एक तेज मोड़ लेती है। अरुणाचल प्रदेश में पहुंचने से पहले इसी जगह पर ब्रह्मपुत्र नदी एक घाटी में बढ़ते हुए तीन हजार मीटर नीचे गिरती है। चीन इसे दुनिया का सबसे ताकतवर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कहता है। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं बता दें, मालदीव के राष्ट्रपति मुइजू की राह पर नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली परंपरा तोड़कर उठाने जा रहे हैं ये कदम। जी हाँ, नेपाल के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली भी अब मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू की राह पर चल पड़े हैं, उन्हीं के रास्ते चल पड़े हैं। वो भी पुरानी परंपरा तोड़कर भारत के बजाय किसी दूसरे देश का दौरा करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, कहा यह जा रहा है कि के पी शर्मा ओली ने अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए संभवतः थाईलैंड जा सकते हैं, जिससे पहले किसी पड़ोसी देश की यात्रा करने की परंपरा टूट जाएगी। हालांकि अभी तक पूर्व में नेपाल के अन्य प्रधानमंत्रियों ने अधिकतर पहले भारत का ही दौरा किया था, हालांकि कुछ ने चीन की भी यात्रा की थी। इसी तरह मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू ने भी राष्ट्रपति बनने के बाद परंपरा तोड़ते हुए भारत के बजाय पहले चीन को तवज्जो दे दी थी। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली सितंबर के पहले सप्ताह में बिम्स्टेक यानी कि बहु तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल के शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए थाईलैंड की यात्रा पर जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यानी कि अब तक नेपाल के जो भी प्रधानमंत्री बने हैं सबसे पहले भारत की यात्रा उन्होंने की है, लेकिन पहली बार ऐसा होने जा रहा है, या यूं कहें कि इतने सालों में पहली बार ऐसा हो रहा है कि नेपाल के कोई प्रधानमंत्री सबसे पहले भारत की बजाय थाईलैंड की यात्रा करने वाले हैं। ऐसे में ओली भारत को लेकर कितने ज्यादा डेडिकेट रहने वाले हैं, इस बात का पता इनके इसी खबर से चल चुका है। इस पर आपकी जो भी राय हो दोस्तों बताइएगा जरूर। वैसे भी ओली हमेशा से चीन के समर्थक माने जाते रहे हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। बहरहाल आपकी राय तो बनती है दोस्तों, तो वहीं बता दें, रूसी नौसेना दिवस परेड में शामिल हुआ आईएनएस तबर, रूसी जहाज के साथ किया साझेदारी अभ्यास। जी हां, तीन सौ अट्ठाईस है वे रूसी नौसेना दिवस परेड समारोह में सफलतापूर्वक भागीदारी के बाद भारतीय नौसेना के फ्रंट लाइन युद्धपोत आईएनएस तबर ने दो दिन पहले रूसी नौसेना के जहाज सोबराजिटेलनी के साथ मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज में हिस्सा लिया। रूसी दिवस परेड में भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना का फ्रिगेट रूस की चार दिवसीय यात्रा पर 25 जुलाई को सेंट पीटर्सबर्ग पहुंचा। भारतीय नौसेना के जनसंपर्क अधिकारी कमांडर विवेक मधवाल ने बताया कि आईएनएस तबर की यात्रा का उद्देश्य इस दोनों देशों के बीच साझेदारी को और ज्यादा मजबूत करना है और संबंधों को मजबूत दिशा देने के लिए नए रास्ते तलाशना है। उन्होंने बताया कि तीन सौ अट्ठाईसवें रूसी नौसेना दिवस परेड में भारतीय नौसेना के जहाज तबर की भागीदारी और समुद्री गश्ती अभ्यास का आयोजन भारत और रूस के बीच समुद्री सहयोग में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, जो इस इलाके में शांति, स्थिरता और सुरक्षा बनाए रखने के लिए दोनों देशों की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। तो वहीं बता दें बड़ी और अहम जानकारी, जहां श्रीलंका से इक्कीस भारतीय मछुआरों की हुई घर वापसी, कोलंबो से चेन्नई के लिए हुए रवाना। जी हां, भारतीय उच्चायोग ने शुक्रवार को बताया है कि श्रीलंकाई नौसेना द्वारा गिरफ्तार किए गए इक्कीस भारतीय मछुआरों को वापस भेज दिया गया है और वे कोलंबो से चेन्नई जा रहे हैं। कोलंबो में भारतीय उच्चायोग और जाफना में भारतीय वाणिज्य दूतावास ने श्रीलंकाई सरकार के अधिकारियों के सहयोग से भारतीय मछुआरों की रिहाई सुनिश्चित की थी। उच्चायोग ने रिहा किए गए मछुआरों की तस्वीर के साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया, घर वापसी। इक्कीस भारतीय मछुआरों को सफलतापूर्वक वापस लाया गया है और वे कोलंबो से चेन्नई जा रहे हैं। ये पोस्ट किया गया था दोस्तों। गुरुवार को भारतीय मिशन ने एक्स पर बताया कि डीएचसी डॉक्टर सत्यंजल और अन्य अधिकारी ने आज मछुआरों से मुलाकात की, उनका हाल चाल लिया और एक दिन के भीतर ही उनकी घर वापसी का आश्वासन दे दिया। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में भारत की मोदी सरकार अब मछुआरे वाले मुद्दे पर श्रीलंका को कड़ा जवाब देने में लग गई है दोस्तों, क्योंकि बार बार जब भारत इस चीज को इग्नोर कर रहा था या यूं कहें कि सीरियसली नहीं ले रहा था, तो श्रीलंका अपने आप में हीरो बनने की कोशिश कर रहा था और लगातार भारतीय मछुआरों को परेशान कर रहा था। लेकिन अब जैसे ही एक मछुआरे की मौत हुई, उसके बाद भारतीय मोदी सरकार ने श्रीलंका की लंका लगा दी। जी हाँ दोस्तों, अब इक्कीस के इक्कीस मछुआरे लौट कर वापस भारत आ रहे हैं। इस पर आपकी क्या राय है दोस्तों बताइएगा जरूर। लेकिन कितनों को लगता है कि ये एक्शन पहले ही ले लेना चाहिए था, तो वहीं आपको बता दें jammu kashmir में चुनाव कराने के लिए तैयार निर्वाचन आयोग इस तारीख को दौरा है। जी हां, राजनीतिक दलों से मुलाकात हो चुकी है तय। दरअसल निर्वाचन आयोग ने इस साल के अंत तक jammu kashmir में चुनाव कराने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसी के मद्देनजर आयोग की एक टीम 8 से 10 अगस्त के बीच केंद्र शासित प्रदेश का दौरा करेगी और यहां चुनाव कराने की संभावनाओं को परखेगी। जी हां, बताया गया है कि मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार खुद आयोग की टीम का नेतृत्व करेंगे। उनके साथ बाकी दोनों चुनाव आयुक्त ज्ञानेश कुमार और एस एस संधू भी मौजूद रहेंगे। श्रीनगर में निर्वाचन आयोग की टीम सबसे पहले राजनीतिक दलों से मुलाकात करेगी। इसके अलावा ये टीम केंद्र शासित प्रदेश के मुख्य चुनाव अधिकारी और केंद्र बलों के अफसरों से भी मुलाकात करेंगे। इसके अलावा निर्वाचन आयोग की टीम मुख्य सचिव, डीजीपी, जिला चुनाव अधिकारी और सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों से भी मुलाकात करेगी। जी हां, इसके बाद 10 अगस्त को निर्वाचन आयोग की टीम जम्मू का दौरा करेगी और अलग अलग सुरक्षा एजेंसियों से मुलाकात करेगी। तो वहीं आपको बता दें, कमला हैरिस ने जीत से पहले ही रच दिया बहुत बड़ा इतिहास, बन गई डेमोक्रेटिक पार्टी की राष्ट्रपति उम्मीदवार। जी हां दोस्तों, डेमोक्रेटिक पार्टी अध्यक्ष ने बड़ा ऐलान किया है। आपको बता दें, अमेरिका में डेमोक्रेटिक पार्टी से राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार चुने जाने को चुनाव कराए गए, जिसमें उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने पर्याप्त वोट हासिल कर लिया और यह घोषणा डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी के अध्यक्ष जेमी हैरिसन ने समर्थकों के साथ एक कॉल के दौरान की। इसे लेकर उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने कहा, मैं संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति पद के लिए संभावित डेमोक्रेटिक उम्मीदवार होने पर सम्मानित महसूस कर रही हूं। कमला हैरिस ने आधिकारिक तौर पर अपनी उम्मीदवारी की घोषणा तब की थी जब मौजूदा राष्ट्रपति Joe Biden ने 20 जुलाई को दूसरे कार्यकाल के लिए दौड़ से हटने का ऐलान किया। अमेरिका की मौजूदा उपराष्ट्रपति और आगामी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार आगामी 6 अगस्त से उन राज्यों का 4 दिवसीय दौरा करेंगे जहां पर कड़ा मुकाबला माना जा रहा है। उनके चुनाव प्रचार अभियान दल ने 1 अगस्त को ये ऐलान किया। दोस्तों वहीं बता दें, हानिया की मौत, अब आखिर कौन होगा हमास का नया और मेन लीडर, किसको माना जाता है 7 अक्टूबर के हमले का मास्टर माइंड। बता दें, हमास इजराइल के युद्ध को अब लगभग 10 महीने हो चुके हैं, लेकिन अब ये युद्ध एक नए मोड़ पर आ खड़ा हो चुका है। इसका बड़ा कारण 2 रोज पहले इजराइल द्वारा हुई आतंकी गुट हमास के सुप्रीम लीडर की हत्या है। हालांकि यह मामला इसलिए भी हवा पकड़ रहा है क्योंकि यह हत्या ईरान में की गई है। माना जाता है कि ईरान उन देशों में से एक है जो हमास का बढ़ावा देने का काम करते हैं। अब हालत ऐसे है कि ईरान लेबनान समेत लगभग पूरा मध्य पूर्व इजराइल पर भड़का हुआ है, पर शायद अब कहीं ना कहीं हमास को इस वक्त एक ऐसे नेता की आवश्यकता है जो उनके खाली स्थान को भर सके, क्योंकि इस्माइल हानिया की हत्या एक बहुत बड़े लॉस की तरह साबित हो रही है हमास के लिए। दोस्तों ये बाकी खूंखार नेताओं की तुलना में मॉडरेट चेहरा था जो दुनिया से सीधा संवाद करता था।
गुट के लिए हानिया को कूटनीति के लिए जानकार के रूप में माना जाता था, जिसको न सिर्फ हर चीज की जानकारी थी बल्कि ये भी जानता था कि कब तार खींचने और कब ढीले छोड़ने हैं। जी हाँ दोस्तों, अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि हमास की कमान अब किसके हाथ में होगी? क्या खालिद मेशाल संभालेंगे कमान? ये देखने वाला पल होगा। बहरहाल अभी तक कोई घोषणा नहीं हुई है। तो वहीं आपको बता दें, हिंद महासागर में उठ रहा बदलाव और अशांति का बड़ा तूफान, दुनिया में मची खलबली से भारत भी हो गया हैरान। दोस्तों, हिंद महासागर में अब बदलाव और अशांति का सबसे बड़ा तूफान खड़ा होने वाला है, पैदा होने वाला है, जिसका असर दुनिया के तमाम देशों पर हो सकता है। जी हाँ, विदेश मंत्री जयशंकर जी ने शुक्रवार को कहा कि हिंद महासागर में अशांति पैदा करने वाले बदलाव होने की आशंका है और भारत को इसके लिए तैयार रहने की आवश्यकता है। दोस्तों, उनकी यह टिप्पणी क्षेत्र में चीन की बढ़ती समुद्री गतिविधियों को लेकर चिंताओं की पृष्ठभूमि में आई है। एक विचारक संस्था थिंक टैंक के संवाद सत्र को संबोधित करते हुए जयशंकर जी ने किसी देश का नाम लिए बिना कहा कि भारत के पड़ोस में जो प्रतिस्पर्धा देखी गई है वो निश्चित रूप से हिंद महासागर में भी होगी। तो वहीं बता दें, रूस के खिलाफ लड़ाई में नया मोड़ आ गया, यूक्रेन को अमेरिका से मिल गया पहली एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान की खेप। जी हां, रशिया के साथ जंग लड़ रहे यूक्रेन की कड़ी महीनों से की जा रही मांग आखिर अमेरिका ने पूरी कर दी। अमेरिका ने यूक्रेन को पहला एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान सौंप दिया है। यूक्रेन कई महीनों से रूसी मिसाइल हमलों से निपटने के लिए इसकी मांग कर रहा था। एक अमेरिकी अधिकारी ने इसकी पुष्टि की। यूक्रेन कई महीनों से अपने पश्चिमी सहयोगियों से एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान मुहैया कराने की मांग कर रहा है। उसका कहना है कि रूस द्वारा उसके खिलाफ दागी जा रही मिसाइलों से निपटने के लिए एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि ये दुश्मन के हवाई हमले को नाकाम करने में सक्षम है। जी हाँ दोस्तों, पश्चिमी देशों ने पहले आशंका जताई थी कि उन्नत हथियारों की आपूर्ति करने से युद्ध का दायरा बढ़ जाएगा और साथ ही लड़ाकू विमानों की आपूर्ति करने में हिचकिचाहट दिखाई थी। तो वहीं आपको बता दें, भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले ग्लोबल टाइम्स के पूर्व एडिटर की चीन ने कर दी बोलती बंद, एक गलती पड़ गई इसकी भारी। जी हाँ, चीन के सरकारी बड़बोले अखबार ग्लोबल टाइम्स के पूर्व चीफ एडिटर हु जिजिन को सोशल मीडिया से बैन कर दिया गया है। वो सोशल मीडिया पर अब कोई comment नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, देश की अर्थव्यवस्था के बारे में विवादास्पद टिप्पणी लिखने के बाद उनके खिलाफ ये कार्रवाई की गई है। इसमें उनको किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने विचार पोस्ट करने से प्रतिबंधित कर दिया गया है। मामले से परिचित एक व्यक्ति ने ब्लूमबर्ग को बताया है कि पत्रकार के सोशल मीडिया अकाउंट पर उनके करीब 25 मिलियन फॉलोअर्स हैं। इनमें माइक्रो ब्लॉगिंग साइट वीबो भी शामिल है। जी हाँ, रिपोर्ट के मुताबिक हु जिजिन के प्रतिबंध की अवधि के बारे में स्पष्ट नहीं किया गया है कि कब तक इसको प्रतिबंधित रखा जाएगा। तो दोस्तों वहीं बता दें, भारत की तरंग शक्ति से लगेगा चीन को करंट, pakistan के सीने में लौट जाएगा सांप। दस देशों की फौज देख कहीं निकलना जाए इन दोनों देशों का दम। जी हां, भारतीय वायुसेना दुनिया को अपनी ताकत दिखाने को तैयार है। पहली बार भारतीय वायुसेना मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज तरंग शक्ति करने जा रही है। भारत में होने वाले इस युद्धाभ्यास में दस देशों के लड़ाकू विमान शामिल होंगे। दोस्तों, आज हिंदुस्तान के सामने कोई भी दुश्मन देश आंख नहीं दिखा सकता। भारत की तरंग शक्ति को लेकर कहा जा रहा है कि चीन को लाखों वोल्ट का झटका लग जाएगा, वहीं pakistan के कलेजे में तो डर के मारे सांप लौट जाएंगे।
इस अभ्यास के दौरान भारत का दबदबा ऐसा होगा कि चीन और pakistan दोनों में खलबली मच जाएगी, क्योंकि जब आसमान में भारत के तेजस, मिराज और राफेल गरजेंगे तो चीन भी कांप जाएगा और pakistan के भी पसीने छूट जाएंगे। ये कब होगा, किस समय होगा, पूरा प्लान तैयार कर लिया गया है, जगह भी फिक्स कर ली गई है। जी हाँ, भारतीय वायुसेना 6 अगस्त से 14 अगस्त तक तमिलनाडु के सुलूर में और 29 अगस्त से 12 सितंबर तक जोधपुर में अब तक का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास करने जा रही है। जी हाँ, इस खास एक्सरसाइज में एक या दो नहीं दर्जनों देशों के लड़ाकू विमान शामिल होंगे। इस युद्धाभ्यास में America, Australia, France, Germany, Spain, Greece, UAE, Singapore, Spain और बांग्लादेश जैसे देशों के लड़ाकू विमान शामिल होंगे और भारत के ये सहयोगी देश हिंदुस्तान की धरती पर सबसे बड़ा युद्धाभ्यास करेंगे। ऐसे में अपनी भारतीय सेना को आप लोग बेस्ट ऑफ लक कहना मत भूलेगा, ताकि इन सभी 10 देशों की फौज में अपनी फौज नंबर 1 रह सके। तो वहीं बता दें, पाकिस्तानी पीएम Shehbaz शरीफ ने चीन की को दी रिश्तों की दुहाई थोड़ी सी और मोहलत के लिए लगाई गुहार। जी हां, pakistan के प्रधानमंत्री Shehbaz शरीफ ने शुक्रवार को मीडिया से बात करते हुए बताया कि उन्होंने खुद चीनी सरकार को खत लिखकर लोन की रीप्रोफाइलिंग करने की गुहार लगाई है। चीन अगर pakistan के प्रधानमंत्री की गुहार को सुन लेता है तो pakistan को अगले महीने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से 7 बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज मिल सकता है। दोस्तों बता दें, अगली खबर जहां ट्रूडो के कनाडा में भारतीयों से बढ़ रही है नफरत, निशाने पर सिख सबसे ज्यादा। जी हां, नहीं बर्दाश्त हो रहे हैं अप्रवासी। बता दें, कनाडा में तेजी से बढ़ रही अप्रवासियों की संख्या के साथ ही कनाडाई लोगों में अप्रवासियों के खिलाफ नफरत की भावना बढ़ गई है। इस नफरत के निशाने पर सबसे ज्यादा भारतीय प्रवासी और विशेष रूप से सिख समुदाय शामिल है। हाल ही में हुए सर्वेक्षण में इसका खुलासा हुआ है। एसोसिएशन ऑफ कैनेडियन स्टडीज के लिए किए गए एक सर्वे के अनुसार 60% लोगों का मानना है कि कनाडा में बहुत अधिक अप्रवासी हैं। इसके लिए फरवरी में 50% लोग ही ऐसा मानते हैं। ये दिखाता है कि अप्रवासी विरोधी भावना बढ़ रही है। ये नफरत जब नस्लवाद हमलों के रूप में सामने आ रही है। तो दोस्तों वहीं आपको बता दें, भारत में तेजस का अभी हो रहा है इंतजार। पाकिस्तानी उड़ाने लगे पांचवीं पीढ़ी का चीनी फाइटर जेट जे थर्टी वन, यानी भारत को भी बड़ा खतरा। बता दें, भारत इन दिनों तेजस फाइटर जेट के उत्पादन के लिए कड़ी मेहनत कर रहा है, लेकिन अमेरिका के इंजन ना देने से इसमें जल्द सफलता मिलती नहीं दिखाई दे रही। अब ये कहा जा रहा है कि नवंबर महीने में भारत को पहला तेजस फाइटर जेट मिलेगा। वहीं भारत का सबसे बड़ा दुश्मन चीन अब pakistan की वायुसेना को पांचवीं पीढ़ी के फाइटर जेट से लैस करने जा रहा है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी वायुसेना के फाइटर पायलट अब चीन के J thirty one stealth fighter jet की ट्रेनिंग लेना शुरू कर चुके हैं। दोस्तों तो वहीं बता दें, इजराइल में संभल कर रहे भारतीय दूतावास ने जारी की चेतावनी, युद्ध का खतरा बढ़ गया। जी हां, इजराइल में भारतीय दूतावास ने वर्तमान परिस्थितियों के मद्देनजर वहां रह रहे सभी भारतीय नागरिकों को सतर्क रहने की और स्थानीय अधिकारियों द्वारा दिए गए सुरक्षा निर्देशों का पालन करने की सलाह दी है। दूतावास ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से यह सूचना साझा की है। ट्वीट में कहा गया है कि क्षेत्र में वर्तमान स्थिति को देखते हुए इजराइल में सभी भारतीय नागरिकों को सतर्क रहने और स्थानीय अधिकारियों द्वारा सुझाए गए सुरक्षा प्रोटोकॉल का पालन करने की सलाह दी जाती है। जैसा कि India in Israel X account से आप ये ट्वीट भी देख पा रहे होंगे, जहां पर चार चार लेटर की एडवाइजरी जारी की गई है। तो वहीं बता दें, क्या वाकई में सीएम Yogi आदित्यनाथ जी को हटाने की कर रही है बीजेपी तैयारी? दोस्तों, सबसे बड़े सर्वे में आया है चौंकाने वाले नतीजे। बता दें, loksabha चुनाव में बीजेपी बहुमत के आंकड़े से काफी ज्यादा नीचे रही, जिसकी वजह से गठबंधन की सरकार बनानी पड़ी। बीजेपी को उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा झटका लगा, जहां पर समाजवादी पार्टी पहले नंबर की पार्टी बन गई। यूपी में सभी 80 सीटें जीतने का दावा कर रही बीजेपी को सिर्फ 33 सीटों पर ही जीत मिली। इन सब के बीच एक बार फिर से चर्चाएं होने लगी हैं कि क्या उत्तर प्रदेश में Yogi आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाएगा। आम चुनाव के दौरान भी दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने ऐसे दावे किए थे। हाल ही में यूपी में सीएम Yogi को हटाए जाने के अटकलों के बीच कई अहम बैठकें भी हुई। अब एक ताजा सर्वे में जनता से इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश की गई है। ऐसा ही एक सवाल था aaj tak और सी वोटर के सर्वे में कि क्या बीजेपी यूपी में सीएम Yogi आदित्यनाथ को हटाने की तैयारी कर रही है। इस सवाल पर सबसे ज्यादा बयालीस प्रतिशत लोगों ने हाँ में जवाब दिया है। दोस्तों जी हाँ, हाँ में जवाब दिया है, जो कि चौंकाने वाला बड़ा ही शॉकिंग जानकारी थी। इसके अलावा अट्ठाईस दशमलव छह फीसदी लोगों ने कहा कि अभी चर्चा हो रही है, जबकि बीस प्रतिशत लोगों ने नहीं में जवाब दिया है। यानी कि सबसे ज्यादा लोगों ने कहा कि हाँ, यूपी में सीएम Yogi आदित्यनाथ को हटाने की तैयारी चल रही है। यानी कि दोस्तों जो लोग हाँ कह रहे हैं वो वाकई में Yogi जी को सीएम होते तो वे नहीं देखना चाहते होंगे। लेकिन दोस्तों हम अगर आपसे ये सवाल पूछें कि क्या बीजेपी यूपी में सीएम Yogi आदित्यनाथ को हटाने की तैयारी कर रही है, दोस्तों आप लोग क्या जवाब देंगे comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। बयालीस फीसदी सबसे ज्यादा लोगों ने हाँ में जवाब दिया है, यानी कि उनका कहना है कि बीजेपी यूपी में सीएम Yogi आदित्यनाथ को सीट से हटा देगी। लेकिन दोस्तों हम जवाब आपके द्वारा चाहते हैं, तो आप लोग जवाब देना मत भूलेगा और वीडियो को जितना ज्यादा हो सके शेयर करिएगा ताकि खबरों के साथ साथ इस सर्वे में भी भाग ले सके। तो वहीं आपको बता दें, आखिर नजूल भूमि विधेयक का प्रयागराज के विधायक सबसे ज्यादा क्यों कर रहे हैं विरोध? Yogi सरकार भी हुए डिफेंसिव। दरअसल विधान परिषद के सभापति मानवेंद्र सिंह ने विधेयक को प्रवर समिति के पास भेजने की मंजूरी दे दी है। इस विधेयक ने सूबे के सियासी तापमान को बढ़ा दिया है। विधेयक के विरोध में विपक्षी पार्टी की नहीं बल्कि सत्ता पक्ष की तरफ से भी आवाज उठी है। जी हां दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के विधायकों के साथ साथ सीएम Yogi आदित्यनाथ के साथ कदमताल करने वाले विधायक रघुराज प्रताप सिंह भी नजूल भूमि विधेयक विरोध में खड़े नजर आए। यही वजह है कि विधानसभा से पास होने के बाद भी विधान परिषद में जाकर नजूल विधेयक लटक गया। Yogi कैबिनेट से बुधवार को नजूल भूमि विधेयक की मंजूरी मिलने के बाद संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने विधानसभा में यह बिल पेश किया, जिसके साथ ही विपक्ष ही नहीं बल्कि बीजेपी के कई विधायक भी विरोध में उतर गए। दोस्तों तो वहीं बता दें, ममता बनर्जी ने क्यों दी मोदी सरकार को चेतावनी, किसको तुरंत हटाने की दी है चेतावनी? बता दें, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने गुरुवार यानी एक अगस्त को लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस के प्रीमियम पर जीएसटी हटाने की मांग की है। केंद्र सरकार से इस नीति की समीक्षा करने का अनुरोध करते हुए इसे एंटी पीपल पॉलिसी करार दिया। एक्स पर पोस्ट टीएमसी चीफ ने कहा कि भारत सरकार से हमारी मांग है कि लोगों की स्वास्थ्य आवश्यकताओं के आधार पर जीवन बीमा और चिकित्सा बीमा प्रीमियम से जीएसटी वापस ले लिया जाए। सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि जीएसटी खराब है क्योंकि ये लोगों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने की क्षमता पर प्रभाव का उल्टा असर डालता है। बीमा प्रीमियम पर जीएसटी लगाने से आम आदमी पर वित्तीय बोझ बढ़ेगा, ये कहना है दोस्तों, ये चेतावनी है ममता बनर्जी की। तो वहीं आपको बता दें, सस्ते होंगे मोबाइल रिचार्ज, करोड़ों मोबाइल यूजर्स के लिए बड़ी खुशखबरी भरी खबर है। ट्राई ने बड़ा घोषणा किया है दोस्तों। महंगे रिचार्ज से परेशान हो चुके करोड़ों लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि अब बहुत ही जल्द रिचार्ज की कीमतों में फिर से गिरावट देखने को मिलेगी दोस्तों, जिसके लिए दूरसंचार नियामक ने एक कंसल्टेशन पेपर जारी करते हुए सभी स्टेट होल्डर से विचार मांगे हैं। जी हाँ, तो वहीं दोस्तों ये थी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद कहना मत भूलेगा। मिलता है अगली बड़ी खबर में। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।